Good morning all of you और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दिन भर की रोटी डेली डिवोशन में परमेश्वर की प्रेजेंस में प्रभु यीशु मसीह के नाम में। आज 27 फरवरी है मेरे प्रियो। परमेश्वर के एट्रीब्यूट्स को, परमेश्वर के गुणों को हम लोग सीख रहे हैं, परमेश्वर की खूबियों को, और हमने सीखा कि परमेश्वर सर्व सामर्थी, सर्वज्ञानी, सर्वव्यापी, अनंत काल का परमेश्वर, सिद्ध परमेश्वर, कभी ना बदलने वाला परमेश्वर, विश्वास योग्य परमेश्वर और भला परमेश्वर है। और हम नौवीं बात को सीख रहे हैं दस बातों में आज कि परमेश्वर जो है वो एक न्यायी परमेश्वर भी है। हालेलुया। परमेश्वर ना केवल प्रेम करता है बल्कि परमेश्वर न्याय भी करता है। ये बात भी हमको सीखनी है। बहुत सारी बातों को हम सीखते हैं, लेकिन ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है क्योंकि वचन बताता है, प्रभु यीशु मसीह कहते हैं कि देखो मैं शीघ्र आने वाला हूं और हर एक का उसके काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है। परमेश्वर न्याय करने वाला परमेश्वर है। व्यवस्था विवरण की पुस्तक और उसका बत्तीस अध्याय और उसके चार पद को इस समय मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूं। व्यवस्था विवरण बत्तीस अध्याय और उसका चार पद। वह चट्टान है, उसका काम खरा है और उसकी सारी गति न्याय की है। उसकी सारी गति न्याय की है, यानी वो जो भी काम करता है वो न्याय के साथ करता है। वो सच्चा न्याय करने वाला परमेश्वर है। उसकी सारी गति न्याय की है। वह सच्चा ईश्वर है, उसमें कुटिलता नहीं, वह धर्मी और सीधा है। और भजन संहिता चौंतीस, ओ सॉरी, निर्गमन, निर्गमन चौंतीस और उसके सात पद को भी हम लोग पढ़ लेंगे। निर्गमन चौंतीस और उसका सात पद जहां लिखा है, हजारों पीढ़ियों तक निरंतर करुणा करने वाला, अधर्म और अपराध और पाप का क्षमा करने वाला, परंतु दोषी को किसी प्रकार निर्दोष न ठहराएगा, वह पितरों के अधर्म का दंड उनके बेटों वरन पोतों और परपोतों को भी देने वाला है। हालेलुया। बोलो प्रभु यीशु मसीह की जय। परमेश्वर का हम धन्यवाद करते हैं मेरे प्रियो। परमेश्वर दोषी को निर्दोष नहीं ठहराता, निर्दोष को दोषी नहीं ठहराता। वो न्याय करने वाला परमेश्वर है, वो सच्चा न्याय करने वाला परमेश्वर है। गॉड इज जस्ट, वो न्याय करने वाला परमेश्वर है। हमें इस बात को हमेशा अपने जहन में रखना है, हमें इस बात को हमेशा अपने मन में रखना है, हमें हमेशा इस बात को अपने दिमाग में सोचते रहना है कि परमेश्वर न्याय करेगा। जो भी काम मैं कर रहा हूं, हालेलुया, परमेश्वर उसका न्याय करेगा। जो मैं देख रहा हूं, जो मैं सुन रहा हूं, जो मैं बोल रहा हूं, जो मैं कर रहा हूं, जहां मैं जा रहा हूं, जिससे मैं मिल रहा हूं, जिसके साथ मैं बैठ रहा हूं, जिसके साथ मैं खड़ा हो रहा हूं, हर एक बात का न्याय प्रभु करेगा। हर एक बात का न्याय प्रभु करेगा हमें। हालेलुया। हमसे हर एक बात का न्याय प्रभु लेगा, क्योंकि वो सच्चा न्यायी परमेश्वर है। वो सच्चा न्यायी परमेश्वर है। हालेलुया। वो सच्चा न्याय करने वाला परमेश्वर है। लिखा है, उसकी सारी गति न्याय की है, उसकी सारी गति न्याय की है। हालेलुया। इसलिए जब वह प्रकट हो, अतः जब वह प्रकट हो तो हमें हियाव हो और उसके सामने हमें लज्जित होना ना पड़े। जब वह प्रकट हो तो हमें हियाव हो और उसके सामने लज्जित होना हमें ना पड़े। न्याय के दिन हम उसके सामने खड़े रह पाए, उस समय हम क्या उसके सामने खड़े रह पाएंगे? हालेलुया। ये परमेश्वर की दया और उसका अनुग्रह है कि हम लोग इस जीवन में जो है अभी चल रहे हैं। अगर वो अभी हमारा न्याय लेने लगे तो हम, हम में से कोई भी जो है पूरी, पूरे जीवन की बात तो छोड़ दीजिए, अगर पिछले 24 घंटे का ही हमसे न्याय लेने लगे प्रभु, तो हम पिछले 24 घंटे का ही न्याय नहीं दे पाएंगे कि पिछले, पिछले 24 घंटे में प्रभु कितनी, कितनी देर प्रार्थना की, कितने लोगों की भलाई की, कितना तेरे वचनों को पढ़ा, याद किया, मनन किया, कितनी तेरी आज्ञाओं को पूरा किया। प्रभु पिछले, पिछले 24 घंटे का ही नहीं हम हिसाब दे पाएंगे। पिछले 24 घंटे में प्रभु कितने लोगों को सुसमाचार सुनाया, कितनी आत्माएं जीती, बाकी तो छोड़ दीजिए। मैं आपको बताना चाहता हूं, परमेश्वर न्याय करने वाला परमेश्वर है। वो न्याय करने वाला परमेश्वर है। कल जो हमने बोया था आज हम वो काट रहे हैं, और आज जो हम बोएंगे वो कल हम काटेंगे। जो जैसा बोता है वो वैसा काटता है। यहां भी परमेश्वर प्रतिफल देता है इस जीवन में, और बाद में भी परमेश्वर उन हजार वर्ष के राज्यों में प्रतिफल देगा। अभी भी परमेश्वर प्रतिफल दे रहा है। हालेलुया। हमें उस प्रतिफल को प्राप्त करना है। हालेलुया। परमेश्वर आप सबको इस वचन के द्वारा आशीष दे। हम इस बात को पहचान ले कि हमारा परमेश्वर न्याय करने वाला परमेश्वर है। वो ना केवल प्यार करता है बल्कि वो न्याय भी करता है। God bless you. तो आज के इस डेली डिवोशन में यही प्रश्न मैं आपसे पूछना चाहता हूं, किस प्रकार हम अपने आप को तैयार करें ताकि हम परमेश्वर के सामने उस न्याय के दिन खड़े रह पाएं। किस प्रकार हम अपने आप को तैयार करें ताकि हम उस न्याय के दिन परमेश्वर के सामने खड़े रह पाएं। जरूर कमेंट कर कर यूट्यूब पर इस वीडियो के नीचे आप अपने आंसर को दें। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। God bless you.